अरे क्यों सीरियस होके बैठते हो? satsang में भी व्यक्ति के सीरियस होके बैठे तो satsang में सीरियस आदमी की आवश्यकता नहीं है। जो सीरियस है उसको कहाँ लेके जाया जाता है? बोलो। हाँ, अस्पताल। तो सीरियस होके क्यों बैठते हो भाई? जो सीरियस होता है वो कहाँ जाता है? अस्पताल। तो यहाँ आके भी सीरियस होके बैठते हो, हाथ से प्रयोग करवाते तो ऐसे गंभीर होके बैठे रहते हैं। हंसते के साथ हंसती है दुनिया, रोते को खूब हंसो, अब खूब हंसो, रोते हो इस विधि क्यों प्यारे। जो हंसना है, जो होना है सो होना है, जो रोना है सो रोना है, जो खोना है सो खोना है, जो आना है सो आना है, जो जाना है सो जाना है, जो पाना है सो पाना है। नारायण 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 नारायण। फरीदाबाद से मैं जब चला था तो वहाँ कुछ ऐसा अंदेशा था कि कुछ ना कुछ पंगा वहाँ होगा, कुछ काम चल रहा था। बापूजी जब से गए तो कईयों की नीयत जो है ना, बदनीयत हो गई। सोचते हैं कि भाई हम आश्रम में कब्जा कर लेंगे, आश्रम में घुस जाएंगे। पर बापूजी क्या बोलते हैं, तुम नहीं घुस पाओगे बेटा। वो ऐतिहासिक satsang में सुना था ना आपने, नहीं सुना था कि तुम नहीं घुस पाओगे बेटे। तो मैं यहाँ जैसे वहाँ अभी दस महीने था, वहाँ कुछ हुआ नहीं। जैसे वहाँ से यहाँ रायपुर में आया, फ़ोन आ गया, बोले ये काम नहीं होने दे रहे, ये नहीं होने दे रहे। फिर मैं जैसे तैसे समझाता रहा, समझाता रहा। आए दिन आया तब से रोज़, अभी भी मैं आज थोड़ा लेट हो गया क्योंकि वहीं फ़ोन पे लग चल रहा था। अब गुरुजी की ऐसी कृपा होगी, जो ज़्यादा पंगे कर रहे थे, अड़ंगा डाल रहे थे, अब हम तो टाल रहे थे कि चलो भाई व्यर्थ की फालतू की उलझन में क्यों फंसे। लेकिन जो बदनीयत से कार्य करता है उसकी मंशा कभी पूरी होती नहीं है। हमने उनके लिए कभी गलत शब्द इस्तेमाल नहीं किया। आता आते जाते आश्रम वालों को कुछ का कुछ गलत बोल के जाता, कुछ होता कुछ बोल के जाता। आज सुबह पुलिस कंप्लेन दे आया वो सामने पड़ोसी खेत वाले, फिर सौ नंबर पे फ़ोन कर दिया, दो गाड़ी पुलिस की जिप्सी और वो सब भर के आ गए। लेकिन गुरुदेव बैठे हैं, तो अपने आप गुरुदेव ने व्यवस्था की, पुलिस वाले आए, उन्होंने देखा, समझा बात को, तो कंप्लेन वो लिख के दे के आए। सौ नंबर पे भी फ़ोन उन्होंने किया और पुलिस आई और उनको ही दो चार अच्छे से डंडा बरसाए। <laughs> बोले आश्रम की ज़मीन है, कौन सा वो साधु लोग हैं यहाँ धन भजन करने आए हैं, रह रहे हैं, सेवा कर रहे हैं समाज की, यज्ञ हो रहा है, गौशाला है, इतनी सारी सेवा कार्य प्रवृत्तियाँ हो रही है, उनको पता है पुलिस वालों को। कोरोना काल में वही पुलिस वाले हमारे साथ वो तो साथ में लग करके बोरे भर भर के सबको सामान बांट बांट के आए थे हम लोग, एक बार, दो बार, तीन बार नहीं, कई बार। और अभी दीपावली पे कम्बल भी वितरित किए, बारह सौ रुपये की किट बना के, कम से कम एक हज़ार उधर जो लोग रहते हैं मजदूर लोग, उनके साथ, उनको पता है, सबको पता है बापूजी के आश्रम के द्वारा जो प्रवृत्तियाँ होती है, सेवा कार्य होते हैं, सबको पता है। सच्चाई कभी छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, और खुशबू कभी आ नहीं सकती निंदक तेरी कागजी फूलों से। तो अब ऐसा इंतजाम हो गया कि अब अब वो जहाँ मना कर रहे थे कि दीवार इधर नहीं इधर से करो, तो हमने बोले ठीक है कर लेते हैं वहीं से, इधर नहीं इधर से करो। अब खुद ही उन्होंने अपने पैर पे, अब तो पुलिस वाले बोले नहीं इधर से, अब इधर से करो और लिख के दो। उनसे भी लिखवा लिया, हमसे भी लिखवा लिया, यहीं से दीवार बनेगी। और पुलिस वालों ने कहा कि अब कुछ भी अगर इन्होंने किया तो इनको उठा के बंद कर देंगे, अंदर कर देंगे। अच्छा है, काम और पक्का हो गया, अब निश्चिंत हो गया। मेरा आपकी कृपा से आगे करते हो तुम गुरुवर, चिंता नहीं है कुछ भी, जीवन संभल गया है। तो अभी भी उन्हीं की करुणा और उनकी कृपा से सब देवी कार्य सेवा कार्य हो रहे हैं और किसी की हिम्मत नहीं है कि कोई भी गुरु के देवी कार्य और सेवा कार्य में विघ्न पहुंचाए, और जो पहुंचाए तो संत सताए तीनों जाए, तेज बल और वंश, एड़ा केड़ा कई गया रावण कौरव और कंस। तो ये जो तीन दिवसीय satsang रायपुर वालों को ये सोचो कि बोनस में मिला है।
और ये गुरुदेव की महती महती कृपा है रायपुर के। और इस satsang में जो खास खास है ना, ईमानदार लोग, बेईमान नहीं। <laughs> जो सेवा में भी बेईमानी करते हैं, भक्ति में भी बेईमानी करते हैं, सुमरण में भी बेईमानी करते हैं। बेईमान का मतलब ये नहीं कि उन्होंने कोई बेईमानी करी, मतलब बेईमान मतलब होता है जो जिनका मन ध्यान भजन में नहीं लगता वो बेईमान है, है ना। जिनका सेवा में मन नहीं लगता वो सब बेईमान है। जिनका सुमरण में मन नहीं लगता वो सब बेईमान है। तो जो भी इस तीन दिन के satsang में, तीन दिन तो पहले हो गया था, पर ठीक है, बीच बीच में थोड़ा गैप था तो हमने कहा कहाँ, तो फिर यहाँ भी बैठे रहते, हम भी बैठे रहते, आप भी कुछ ना कुछ कर रहे होते। तो गुरुदेव ने ही अपना जो भी सेवा उनकी कृपा से हो गई कि चलो तीन दिन और रख देते हैं, इनके इन प्रकार ने जैसा भी हो गया हो गया। कल बच्चे आए, इतने सारे बच्चे आए, और इस कोरोना काल में जहाँ स्कूल अभी खुल नहीं रहा है, फिर भी सब सेवादारों ने अपना इधर उधर फ़ोन घुमा घुमो के, मैं तो सोचा कि कहीं स्कूल से पकड़ के लाए होंगे, कहीं गुरुकुल से लेके आए होंगे, लेकिन बाद में पता चला ये तो सब सेवाधारी लेके आए। कोई पंद्रह लाया, कोई बीस लाया, कोई पचास लाया, कोई सौ बच्चों को लाया। तो इस विपरीत समय में, कोरोना काल में, जहाँ पे अभी कोई भी स्कूल में तक बच्चों को भेजने से डरते हैं, लेकिन उनको कितना विश्वास है कि बापूजी के आश्रम में जा रहा हमारा बेटा, जा बेटा जा। राजी खुशी से माता पिता ने भी गुरुद्वार पे बच्चों को भेजा। और कल बच्चों ने दो घंटा satsang भी सुना, लेकिन जाते जाते रो कर के गए। किस लिए रोके गए? कुछ सीख के गए कि भूलो सभी को तुम, मगर माँ बाप को मत भूलना। माता पिता का पूजन किया, जो गुरुजन आए थे उनको लेकर के जो उनकी सेवा करते। और ईमानदारी से बताएं, जो भी बाल संस्कार केंद्र चलाते हैं या तुलसी पूजन के निमित्त जाते हैं या फिर मातृ पितृ पूजन दिवस के लिए जब जाते हैं सेवादारी भाई बहन, अरे पुण्य होगा कि नहीं होगा वो हमको नहीं पता, फल बाद में मिलेगा कि नहीं मिलेगा हमको नहीं पता, लेकिन हम सबको सेवा को करके आनंद मिलता है, हाँ या ना? बोलो, आनंद मिलता है, ऐसा अनुभव होता तो हाथ ऊंचा करो। मुझे तो बहुत आनंद आता है। मुझे मेरे गुरुदेव ने जो कुछ भी दिया है वो इस सेवा के बदौलत ही दिया है। तो सेवा जब हम करते हैं बहुत आनंद भी आता है और एक संस्कृति की सेवा होती है, राष्ट्र की भी सेवा हो रही है। कल शाम को जब आप लोग संध्या में यहाँ बैठे थे, वो छोटे छोटे बच्चों से प्रश्न उत्तर कर रहे थे। ये प्रश्न उत्तर, ये इस टाइप के प्रश्न और इस तरह की चर्चा संसार में नहीं होती। बड़े बड़े पीएचडी किए हुए बड़े बड़े डॉक्टर, उनसे पूछ लो तो उनको ही नहीं पता अभी। और कोई भी आप ये जो बापूजी सहज और सरल में हँसते खेलते जो चीज़ बता देते हैं, है ना, बापूजी बोलते हैं कि हम शरीर नहीं है, लेकिन वैज्ञानिक मानेगा क्या? बोलता है हाँ हम शरीर हैं, वो शरीर कोई सच मानेगा।
जो बाल संस्कार के बच्चे को पता है वो बड़े बड़े डॉक्टर को नहीं पता। सुख दुख किसको होता है डॉक्टर बता सकता क्या? मान अपमान किसका होता है डॉक्टर नहीं बता सकता। भूख प्यास किसको लगती है डॉक्टर नहीं बता सकता। वो कुछ अलग ही बताएगा। जैसे वो बच्चा बोला था शरीर, शरीर को लगती है, पेट को लगती है। तो ऐसा ऊंचा ज्ञान सहजता में, सरलता में गुरुदेव के श्रीमुख से हमें मिल रहा है। और कई बार सहजता और सरलता से कोई चीज़ आसानी से मिल जाती है, इसलिए लोग कदर नहीं करते। लेकिन धनभागी हैं वो जो गुरु ज्ञान की कदर करते हैं। इसलिए इस कृपा सिंधु बापू जो समझा रहे हैं वो बातें भुलाना बोलो महामूढ़ता है। तो फिर भी इस चालू दिवस में भी, और मैंने कोई ऐसा सोच के नहीं बोला था, आज जो भी satsang चला गुरुदेव का संकेत भी वैसा ही था आप सबके लिए, जो नहीं आए उनके लिए। हैं, पैसे के पीछे भागते हैं, दुकानदारी छूटती नहीं है, satsang में रुचि नहीं है, वो सब क्या है? बेईमान है। <laughs> क्या है? बेईमान है। और ढाई घंटे तीन घंटा हो गए, एक बजे शुरू हुआ था satsang, आप तो बारह बजे आ गए थे, संध्या की आपने साढ़े ग्यारह आ गए थे ना, साढ़े ग्यारह बारह बजे आ गए, फिर संध्या की आपने सवा सवा तीन अभी बज गए, फिर भी अभी भी बैठे हो हल्के फुल्के होकर के। तो कहीं ना कहीं हमें जब सकारात्मक ऊर्जा मिलने लगती है ना, तो थकान नहीं होती, उबान नहीं होती। तो ये सकारात्मक ऊर्जा भरने के लिए तो गुरु का द्वार है, इसलिए यहाँ बार बार आना चाहिए।